धूल जो करें, कौनसा आप मेडिकल हॉस्पिटल इनाउगरेशन कर रहे हैं प्राइमिनिस्टर, जब ये रिपलाई है कि 4,509 डॉक्टर्स की जरूरत हैं, आपके ने खाली 1,344 काम कर रहे हैं मजलिसे AIMIM YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पार प्रेस कर के विडियो को लाइक करें सवाल आप ने किया, मैंने नहीं किया अब धेर सो से ज्यादा BJP के मेले के पास 4-4-5-5 बच्चे हैं उनको टिकेट नहीं देगी BJP बताए मुझा आप ने मीडिया ने, हमारा बोलना यह है कि मोडी सरकार ने 2019 में एक डॉकॉमेंट रिलीज किया जिसमें उन्हें कहा कि रीपलेस्मेंट रेट उतर परदेश का 2025 में 2.1 हो जाएगा तो जब रीपलेस्मेंट रेट 2.1 हो जाएगा तो ये हिंदुत्वा के ये ब्रिगेड को ये लॉल आने क्या जूरत या तो मोडी सरकार जुट बोल रही है या योगी सरकार जुट बोल रही है दूसरा मोडी गाउर्मेंट ने सुप्रीम कोट में दो हुजार बीस में के एफिडेविट सुप्रीम कोट में दाखिल किया ज तो ये योगी 56 के खिलाब जा रहे है या 56 योगी के मातहथ है तीसरी बात ये है कि जो एन एफचेस डेटा है जिसमें ये कहा गया कि जो 99 2000 के एफचेस डेटा है भी तक कि रिली नियार और रिलीज नहीं हुआ उसमें ये कहा गया कि टी एफ़ार डिकलाइन हुआ है हिंदूओं में 1.2 और मुसलमों में 1.66 मैं चैलेंज कर रहा है जूटे सचे बता दे बीजेपी वाले चोहती बात यह है कि जो प्रोपोर्शन और प्रोजेक्शन रिपोर्ट है पॉपुलेशन का आनि वो तो गिर रहा है ना यानि हमारा जो ओर्लेज पॉपुलेशन ने वो डॉकुमेंट बता रहें कि रहेगा जब क्या करेंगे आप पांच वी हम बात यह उत्तरपरदेश के नौजवानों के लिए कह रहा हूं पुरे देश के नौजवान पूछ रहे हैं जिए डिविडेंट जो भारत में है वो लास्ट करेगा 2050 तक हमारा सिक्स्टी सिक्स्टी सिफफ़ए पॉपुलेशन पैंटीस साल से कम मरका है आप नोकरी को नहीं दे रहें कहां गई नोकरी आपकी करोड़ो लाखोल करोड़ो लोकरिया चले गए आपके कोवीट के सेकंड वेव के मिस्मारेजमेंट के बाद कारोबार ठप हो चुका है बरबाद हो चुके हैं उसकी फिकर नहीं है पॉपुलेशन कंट्रोल की बात कर रहे मोडी सरकार ने पार्लिमेंट में ये कहा कि भारत में सिवियरली एक्वीट एक्यूट मैल नरिश जो चिल्डरन है छे साल चे मैने से छे साल के दर्मियान में वो जुमला नौलाग सत्ताइस जार है जिसमें चार लाग तो उतर परदेश में हैं इनको शरम नहीं आती इस मा सिवियरली एक्वी एक्यूट मैल नरिश जो चिल्डरन है छे मैने से छे साल की दर्मियान में तीन लाग चार लाग खरीब तो उतर परदेश में हैं और आप फिकर करें पॉपलेशन की अच्छा अब ये बताईए कि उतर परदेश का जो हेल्थ का मामूला है मैं चैलेंज कर रहा हूं योगिय जिते नाद को क्या ये बात सच नहीं है कि उतर परदेश में रूरल उतर परदेश में तेरह हजार नो सो चमवाली सब सेंटर्स का शॉट पॉल है सब सेंटर्स होना चाहिए 34,726 आप कर रहे हैं खाली 20,000 और आप कर रहे हैं वो पॉपलेशन के उपर शरम नहीं आती हैं उनको जूट बोलते वे पॉबलिक हेल्थ सेंटर्स पांच हजार 781 का रिक्वार्मेंट है आपके पास खाली 2936 उतर परदेश में इनको शरम नहीं इसके उपर दोकादेर उतर परदेश जनता को और फिर कमुनिटी हेल्थ सेंटर्स एट 53 परसंट शॉट फॉल हैं यही योगी सरकार का पोल मोडी सरकार खोलती है फार्लिमेंट में 22 नॉम्बर 2019 को क्या कहती है कि उतर परदेश में पब्लिक हेल्थ सेंटर्स में 4509 डॉक् सेंट है कितने काम कर रहे हैं योगी के दोर में 1344 कि पधान मंत्री और और उतर परदेश के चीफ मिनिस्टर देश की उतर परदेश जनता का आंको मुझ धूल चोंक रहे हैं कौन सा आप मेडिकल हॉस्पिटल इनागरेशन कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर जब यह रिपला का यह चीज़े नहीं करेंगे खाली बस बाते करेंगे नफरत पहलाएंगे यही चीज़ है जो उतर परदेशी जनता इन से तंग आ चुकी है और इसका बहतरीन जवाब देगी उतर परदेश की जनता जब लाशें पानी में बहे रही थी कोवीट के लिए आक्सिजन से लो क्या मैं देखेे देखे मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूं मैं आप मुझ से सवाल किये योगी सरकार के ये स्टप कम already जवाब दे रहा हूं और आपको बता रहा हूं कि मोडी सरकार यह कह रहे यह उतर परदेश के बारे में उनकी नाकामियों का पूरा खुलासा मैं आपसे कर रहा हूँ, अब मैं देखे, मैं चीफ मिनिस्टर नहीं हूँ, मैं पदान मंत्री नहीं हूँ, जो सरकार में उनसे सवाल हम कर रहे हैं और सवाल करना चाहिए, उनकी पॉलिसी के पर हमने ये सवाल उठाया है, जो हम मानते हैं भारत के और उतर सेंटर्स बन पड़े हैं, कम्यूनिटी हेल्ट सेंटर्स बन पड़े हैं, रिप्लेस्मेंट रेट टू पॉइंट वन होगा कुंटी टूइंटी फाई में, पॉपुलेशन जो आपका सिक्स्टी यर्ज और अबाव जो है, वो तुइंटी ट्री पॉइंट वन हो जाएगा आपका ओल्डे सिक्स्टी यर्ज का वो पॉपॉलेशन दोजर च्छिटीस में, बताइए सब चीज़ें क्या है पिर, एक एक चीज़ का जवाब दीजे चलिए, देखते हैं, जवाब देते हैं, क्या है लोग, इस्टियार पे निकालना है, इकने जो काम है लोगी निवार हाँ, भी निवार है ना, चार लाग सिवेरली एक्यूट मायल नरिश चिल्डरन है, यह इस्टियार भी निकालो, आप बोली ना, आपके चैनल के जिर जी टी वी को, बोली जी टी वी को बोली है क्या भाईया, वहाँ पर चार अजार पांसो नौ डॉक्टर्स भी जरूर थ है, खाली 1,344 काम कर रहे हैं, क्यों काम कर रहे हैं, आप ये बोस्ट इन नहीं करेंगे, आपके पास शौ्ट फॉल है, पopardी health centers में 13,945 का आप पापॉपलेशन की बात करते हैं है और आपके पास यह सब सेंटर public health centers सब सेंटर कमुणिटी health centers specialist community health centers में 84% का shortfall है और आप सब्सक्राइब करेंगे population की और याद रिकिए population इस तरह से करने से data है 93% सिव औरतों का sterilization होता है आप राशन नहीं देंगे आर्टिकल 21 का वाइलेशन है इस तरह का खानून भारत के सम्विधान के फंडमेंटल राइट के खिलाफ भी है पुट्टु स्वामी जज्ज्मेंट के खिलाफ है आपको नहीं होते हैं बेडिसाइड करने वाले मैं क्या करूं मेरी बॉड़ी से क्या मैं बोर रहा हूँ आपको शादी करो जाके क्या मैं बोर रहा हूँ जिस बीवी को आप छोड़के रखे हैं उसको घर में लाके रख लो मैं तो नहीं कह रहा हूँ नहीं यह बात मैं तो आपको छोड़ दिया हूँ आप नहीं करते मत करिये नहीं बुलाना चारे मत ब तो आपके चोड़े देश के अपर हैं महारा आप क्यों होते बलने वाले सब चीज़े तो संविधान के खलाफ है मैं जितने छे साथ पॉइंट को ठाया हूँ जी टीवी को चाहिए यह तमाम आप चैनल्स को कि मुझे जूटा साबित करें आप चलिए अच्छा परफॉम करेंगे इन्शालला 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 अच्छा परफॉम करेंगे इ हमारा संगठन बहुत जदा मख़ूथ हुआ है पहले के मिडिस्बारा आरे भाइय आप भी पंडिट वो भी पंडिट हम तो घरीब मुसलमाने अब पंडिट लिशाट करेगा मुसलमान जीतेगा नहीं जीतेगा इसा तो नहीं होगा ना उतर परते हैं जे सरकार में जहां पर दलीत है जहां पर मुसल्मान है जहां पर OBC है अरे आप यखिनन आप आप बहुत बड़े हैं वो जानता हूं मगर हम भी तो छोटे नहीं है अरे माशाला से जब लेला जाती है तो पूरे मजनू आप तरह की फीचे आते हैं ना हमारे इ आइसीमर एक स्टडी है जिसमें कोवेट केसिस बहुत जादा बताये गए है पर आपने ऐसा स्केटमेंट दिया है कि गवर्मेंट हस्टे इन सेकेंड देवाफ कोवेट तो उसमें पूरे नहीं मैंने तो आइसीमर डेटा का हवाला देते वे कहा है कि सीरो सर्वेलेंस उत् इतने अंडर कांटिंग का खुद दे रहे हैं जब सीरो सर्वेलेंस सेवेंटीवन परसंट है तो भाई आप इतना अंडर कांटिंग क्यों कर रहे हैं जूट क्यों बोल रहे हैं इससे बात जाहर हो गई कि उत्तर परदेश में खुद मैं फिर से कह रहा हूं सेकेंड वेव में साड़े तीन चार लाग से ज्यादा लोगों की मौते हुई है जो योगी सरकार छुपा रही है यह देटा है ना आपका सीरो सरवलेंस सेवेंटीवन परसंट होगा यह भी समझ में यह आएगा फंटा पीने वालों को पेगासिस पर यह कहना है कि पेगासिस को यह सरकार इस्तेमाल करके इलीगल काम किया है है किया है है किंग लीगली इलीगली अलाउड नहीं है और आप जब इसरायिल में इन्क्ُवाइरी हो रही है है फ्रांस में हो रही है आप क्यूं नहीं किरना चाहरे है हां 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 नहीं यह जनलिस्स को बोल दिए आप किसको दें भाई यह किसको आपको दें जी टीव अफ़्न बजहे हैं हां ने कि आपको भा जैंगे उसके तरीखेकार क्या है कि आप एक कमीशन मनाईे कुछ तो बनाईे उनको भजा सकते ना सुरु वह बल्के बहूं से हम भी भजाएंगे अरे सरकार देखिए सरकार जो है तैयार है नहीं है आप पुछ लीजे तैयार है तो फोन बिजा देंगे जरनलिस्ट लोगों का बिजाए और उन जरनलिस्ट का जो सरकार की गलत पॉलिसियों की स्टोरीज ब्रेक कर रहे थे अब उनका फोन उनका फोन हैक करें आप अच्छा खुद उसमें नाम आगया आपके दो मंत्रीयों का आपके मंत्री का नाम आ गया ना जो बिचारे स्टेट्मेंट पढ़ रहे उनका भी नाम आ गया इतनी इन सेकियरिटी क्यों है क्या नहीं हम एक इने सरकार एक जवाब दे दे आपने पेगेस एने एस सो से पेगेसिस n a soldat ने खरीदा क्योंकि एने सो ने कहे दिया कि हम government waited गourmanders को देते हैं आपने उसको स्टमाल किया, नहीं किया, पता दीजे ना, इतना इतना शरुमा क्यों रहे है जब आपने hack किया है तो अखरार करिए, क्यों hack किया आपने, क्या असिल करेंगे? डिमोक्रेसी का क्या होगा फिर किसको दें भाई किसको दें आपको दें आपको देंसे कुछ होगा आप तो आप दी तियार पर ने ने सुनिए किसको दें तो बार्लमेंट बात करेंगे गोविट पे डिबेट पे सबड़ेत tutti चाहिए ना सरकार स्रिफ अपने दिन में बूरूट मेजोरिटी के ओपर अपने बिल्स को पास तरा रही है, ये कौन सी डिमोकरिसी है, आप डिबेट करवाईए चलिए, आप कल मंडे के दिन बोलिए कि हम तयार है, पेगासिस पर डिबेट करेंए, चलिए बोलिए, हम बोलेंगे, अ पर असाम के सीयम साब तो नीडा के कनवीनर है, नीडा के कनवीनर हैं, उस पर केस्विक को गया है, अमिश्या होम मिनिस्टर की जाने के बाद मीजोरम और असाम की पोलिस पर फारिरिंग होती है, मशीन गनल्म जी से पाँच मेंज्जार्च lesson sketches की मौत हो जाती है, कि यह वह रहा है भाई हो क्या रहा है क्या खेल खेल रहे हैं लोग यह तो दो कंट्री नहीं नहीं तो एक कंट्री के दो स्टेट है तो सरासर इनकी बीजेपी की नाकाम यह सब्सक्राइब है तो अपना रहा उनसे पूछे ना मुझसे क्यों पूछ रहे आप मैं का ठेका लेकर रखाऊ हो रहे का जो अपना रहा उनसे पूछे आप लसी पर नहीं पुछेंगे सर इंडिया चाइना आज लसी डिसेग्रिमेंट पे इंडिया चाइना का टॉक है ट्वेल्थ रांड ऑफ टॉक है यह आज तो आप कमंदर देवला और चाइना यह माप का भी बाहर बोग दीजिए यह जो टॉक्स आखरी कब होई थी नव एप की जनता को कौशन कर रहा हूं कि चीन डेप सांग पर बात नहीं करना चारा है क्योंकि चीन की बुरी नजरे साइचन पर पढ़ चुकी हैं डेप सांग और डेमचॉक पर चीन बात ही नहीं करना चारा हाट स्पिंग गोगरा पर बात कर रहे हैं आखरी बाचीत हुई थी न A.N.I. के हमारे प्रमोट को साथ दिलेते हैं मैया सौधी नवेसियो और प्रमोट A.N.I. जाते हैं दिखाइए हमको डेमचॉक डेपसांग में चीन वा बैठा है नहीं है भारत की टेरिटरी में चीन बैठा हुआ है ये सरासर भारत के लिए नाखाबिल खुबूल है ये भार करके बैठा है और हमारे प्रधान मंतरी के मुझसे चीन निकलता ही नहीं है वो इतना चैन से बैठे है कि चीन बोली नहीं सकते अपनी जमान से क्यों नहीं बोलते हैं क्यों डरते हैं चीन से देश के प्रधान मंतरी अब भाई ये बैठा हुआ है ना पुरा जाकर भाई को जनरलिस्ट को नहीं जाते हैं, कोई MPs को नहीं बताते हैं, लिजा कर दिखाएं नहीं, जनरलिस्ट को दिखाएं कि ये डेपसांग है, ये डेमचॉक है, ये गोगरा है, ये हाट स्प्रिंग है, क्या एपरिल 2020 का स्टेटस को एंटे रेस्टोर हुआ, नहीं हुआ, देश के बदान मंत्री ने देश को जूट कहा, कि ना कोई घुसा है, ना कोई है वहाँ पर, तो पिर आपकी क्या बात कर रहे हैं लोगों से, इंडिया के टेरिटरी के अंदर डेपसांग, डेमचॉक, मेचीन बैठावा है, और हमारे भारत की सेक्यूरिटी के लिए, डेपसांग बहुत इंपॉर्टन्ट है, जो ये सरकार खामुझ बैठी हुए, तो आपके साथ से आज ट्वेस्ट लोग टॉप से इतने टॉप होगे पर कोई सेलूशन अभी आतावा नदर नहीं आ रहा तो, क्या क्या सलूशन निकल रहा है, बताइए, आखरी बातचीत हुई थी, न प्राइमिनिस्टर ने जूट कहा नहीं कहा, कि ना कोई घुसा है, ना कोई घुसा हुआ है, बैठा हुआ है, आप किसी MP को लेकर नहीं जाते हैं, जनरलिस्ट को लिजा कर नहीं दिखाते ही, इन जगाओं पर डेप सांग, डेम चांग, गोगरा, हाट स्परिंग, चीन महा इंडिया के लेसी के अंदर बैठा हुआ है, ना देश के बजान मंती चीन के बारे में अपनी जबान से कुछ बोलते हैं, संदाटा है सरकार के पास, खामुश नहीं खामुशी है कि लगता है कि गबराते हैं चीन का नाम लेने से, इंडिया के मैप से निकाल दिया है, और यह जो कि अदिया है, नाम लेने तो इस पर आपनी से, वह आपनी से, शीज कर ले है, चाइना ने, वह वह चाइना कुछ भी कर ले है, अरुनाचर परदेश, देश का तूठ हिस्सा है, उसकर कोई कामपरमाज नहीं होगा